जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं India vs South Africa के बीच जो सेकेंड टेस्ट मुकाबला होने वाला है उसके Dream11 एनालिसिस की। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं क्या है Pitch Report, कौन से बल्लेबाज चलेंगे, क्या है गेंदबाजों का रिकॉर्ड, कौन से प्लेयर्स का क्या स्टैट्स है, कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है, मतलब मैच से जुड़ी सारी जानकारी देखने वाले हैं। तो सब कुछ देखने ही वाले हैं, तो जल्दी से स्टार्ट कर दीजिए वीडियो को और कर दीजिए पहले वीडियो को लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं उनको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर देना है, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एक और इंपॉर्टेंट बात की, वो ये कि आपको हमारा final pitch report, final team, कुछ इंपॉर्टेंट जीएल रोटेशन और most important final pitch report सब कुछ कहां मिलेगा, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, क्लिक कीजिए, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन से भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, ये जो टाइटल है उसके नीचे व्यूज है, उसी के जस्ट नीचे वाली लाइन डिस्क्रिप्शन की होती है, फर्स्ट लाइन पे दिखाई देगा। नहीं तो मोर पे क्लिक कीजिए, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा, वहां से डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, चैनल ज्वाइन कर लेंगे और क्या। उसके अलावा आप जाइए टेलीग्राम ऐप पे और at the rate CricInformer किसी को मैसेज भेज दीजिए। ये वो जो मैसेज भेजेंगे ना किसी भी कॉन्टैक्ट को, तो वो क्लिकेबल रहेगा, ब्लू कलर में ही आएगा, क्लिक करिएगा, डायरेक्ट चैनल पहुंचेंगे, ज्वाइन का बटन क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उससे पहले पांच सौ रुपए का फ्री गिववे है मोस्ट लाइक कमेंट का, जिसका कमेंट सबसे ज्यादा लाइक होगा वो ये लेके जाएगा, तो आप इसमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Pitch Report की। तो ध्यान से सुनिएगा, मैच होने वाला है न्यूलैंड्स केपटाउन में, और कई जगह आप देख रहे होंगे कि बल्लेबाजों को ज्यादा मददगार ये थोड़ा पिच रहता है। हालांकि टेस्ट मैचेज में पहले रहता था, हालिया दिनों में ना यहाँ पे पेसर्स का ही दबदबा रहा है। स्पिनर्स को फोर्थ डे थोड़ा बहुत मतलब कह देते हैं ना कि थोड़ा बहुत टर्न मिलने लगता है, लेकिन ज्यादा कुछ मिलता नहीं है। और बल्लेबाज अगर टिक के खेले, मतलब कि जो जिनका टेक्निक बहुत अच्छा है वही अच्छा स्कोर करते हैं, खासकर वो भी सेकेंड इनिंग वाले बैटिंग में। फर्स्ट इनिंग में बैटर्स के लिए बहुत अच्छा विकेट रहता नहीं है, और खासकर जब सेकेंड इनिंग दोनों टीमों की चालू होती है ना, तब थोड़ा बैटिंग के लिए इजी सरफेस हो जाता है, लेकिन पेस एंड बाउंस हमेशा रहता है, ये ध्यान देना है। तो ओवरऑल अगर आप लास्ट के चार मैचेस देखेंगे ना, पेसर्स का दबदबा रहा है, बैटिंग बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, साढ़े तीन सौ के ऊपर आप स्कोर ही जल्दी नहीं देखेंगे। तो कुल मिला के यही है कि पेसर्स का फिर से बोलबाला रहेगा। अभी मैं आपको सरफेस दिखाऊंगा, अच्छा खासा ग्रास छोड़ा गया है और भारत के सामने ये लोग पक्का ग्रास छोड़ने वाले, ये भी मान के चलिए। थोड़ा सा सेव ऑफ करेंगे तो मैं कल आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे फाइनल Pitch Report, लेकिन फिलहाल ग्रास अच्छा खासा दिखाई दे रहा है, तो आप मान के चलिए पेसर्स का दबदबा होगा।
बैटर्स थोड़ा एंजॉय कर सकते हैं, खासकर सेकंड इनिंग में, लेकिन जो अच्छे बल्लेबाज है ना, खासकर साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज, क्योंकि भारतीय बॉलिंग में बुमराह के अलावा पिछले मैच में कोई और दबाव बना नहीं पाया था, तो वो लोग अगर फ्रीबीज देते रहेंगे तो साउथ अफ्रीका कई बल्लेबाज चल सकते हैं, तो ये ध्यान देना है। उसके अलावा बात करते हैं लास्ट के चार टेस्ट मैचेस जो यहाँ खेले गए। अब उसमें देखिएगा इंडिया ने 223 किया, लास्ट मैच इंडिया खेली थी, हार गई थी वन साइडेड, और एक पे 10, साउथ अफ्रीका 210 और 212 पे 3, पेस को 32, स्पिन को केवल एक विकेट। फिर इंग्लैंड दो सौ उनहत्तर और तीन सौ इक्यानवे, साउथ अफ्रीका 223 और 248, पेस को 31, स्पिन को 7 विकेट। फिर पाकिस्तान एक सौ सतहत्तर, दो सौ चौरानवे, साउथ अफ्रीका ने 431 किया, तिरालीस पे एक, यही एक स्कोर 400 के ऊपर है। पेस को 30, स्पिन को एक विकेट। फिर आते हैं साउथ अफ्रीका 311 और 373, ऑस्ट्रेलिया 255 और 107 पे 10। तो यहाँ पे पेसर्स को 31, स्पिन को 7 विकेट। तो आपको क्या दिखाई दे रहा होगा, पेसर्स डोमिनेट कर रहे हैं, बल्लेबाजी में 400 के ऊपर जनरली दिखाई नहीं देता, और खासकर जिस हिसाब से ग्रास छोड़ा है ना, तो मुझे नहीं लगता 400 के ऊपर जल्दी स्कोर बनने वाला है। तो ओवरऑल पेसर्स को ज्यादा एडवांटेज है, फिर बैटर को, स्पिनर को कुछ मिलता ही नहीं है, थोड़ा बहुत मिल जाता है। और हाँ, पिछले मैच से थोड़ा सा बेटर विकेट होगा, ये ध्यान देना है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तो इंडिया ने 15 जीते हैं, साउथ अफ्रीका ने 18। अगर हम साउथ अफ्रीका में वो रिकॉर्ड देखें तो इंडिया 4, साउथ अफ्रीका 13 जीत चुकी है, और सेंचुरियन ग्राउंड पे इंडिया अब तक एक भी मैच नहीं जीती है। पांच मुकाबले साउथ अफ्रीका जीती है, एक ड्रॉ रहा है, और इंडिया अभी तक अपना खाता नहीं खोल पाई है। मतलब कह सकते हैं इस ग्राउंड से भारतीय टीम की बुरी यादें जुड़ी हुई हैं, और जिस हिसाब से प्रदर्शन रहा है पिछले मैच में, उस हिसाब से भारतीय टीम को चिंता करने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं भारतीय टीम के preview की। तो भारतीय टीम पिछले मैच में एज एक्सपेक्टेड मतलब हार का सामना किया था, और उसका सबसे बड़ा दोष है टीम सिलेक्शन ही पिच के हिसाब से नहीं हुआ है। जो स्क्वाड भेजे गए ना, उसमें कई बल्लेबाज हैं जिनकी कमजोरियां हैं मूवमेंट और शॉर्ट पिच बॉलिंग, लेकिन वो आए हैं, और गेंदबाजी में भी खासकर कोई आ, मतलब ऐसा गेंदबाज नहीं भेजा गया जो साउथ अफ्रीका में एडवांटेज ले सकता था। खासकर आ, मैं बात कर रहा हूं प्रसिद्ध कृष्णा वाले, मतलब समी के रिप्लेसमेंट वाले की। तो कुल मिला के भारतीय टीम को मुश्किल होगी, ये ध्यान दीजिएगा। बात करते हैं टीम न्यूज की, तो सुनने में आ रहा है मुकेश कुमार खेलेंगे, और उसके अलावा रविंद्र जडेजा फिट है, रविंद्र जडेजा कंफर्म खेलेंगे, और फिर आर अश्विन बाहर जाएंगे, मुकेश कुमार बेसिकली प्रसिद्ध के जगह आएंगे। अब रोहित ने थोड़ा सा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया तो एक कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट दे दिया, बोले कि काफी हार्श कॉल होगा अगर हम प्रसिद्ध को एक मैच के बाद आ, मतलब ड्रॉप करते हैं। मतलब सिंपल सी बात है, प्रसिद्ध को खिलाने का निर्णय भी रोहित का रहा होगा। तो अगर बाई चांस प्रसिद्ध को फिर खिलाया जाता है तो इंडिया को दिक्कत हो सकती है, क्योंकि मुकेश कुमार के पास कंट्रोल ज्यादा है और टेस्ट मैच में भाई कंट्रोल देखा जाता है। अब कितना बल्लेबाज को बांध के रख देते हैं कि अंतिम में गलत शॉट खेलते हैं, ये नहीं देखना है, वो फ्रीबीज देते जाते हैं प्रसिद्ध कृष्णा, तो उसमें बहुत घाटा होगा अगर खिलाते हैं तो। फिलहाल के लिए ज्यादा चांसेज मुकेश के हैं, लेकिन वो जो स्टेटमेंट दे दिया उससे प्रसिद्ध के भी चांसेज हो गए हैं। तो ये है इंडिया का एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर। यहाँ पे राहुल श्रेयस अय्यर अपना पोजीशन इंटरचेंज कर सकते हैं, ज्यादा सोचना नहीं है, यहाँ पे डेथ वेथ देखा नहीं जाता। टीम के तरफ से दो ही गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की थी लास्ट मैच में, सिराज और बुमराह ने, जिसमें बुमराह ही ज्यादा अच्छे थे। अश्विन ने भी अच्छी गेंदबाजी की थी, लेकिन फील्डर्स ने साथ नहीं दिया, नहीं तो वो सबको आउट कर चुके थे, एल्गर से लेके बेडिंगम से लेके सबको आउट कर दिए थे, यानसिन को भी, लेकिन फील्डर्स ने कैचेज छोड़ दिए थे। तो ये भारतीय टीम का बैटिंग ऑर्डर। अगर मूविंग कंडीशन की बात करें तो हमने पिछले ही मैच में देख लिया था कौन अच्छा चलता है, बाकी सबको तो इस मैच मतलब फर्स्ट मैच के बाद पता चला होगा। देखिए मूविंग कंडीशन में दो सबसे बढ़िया बल्लेबाज हैं, विराट कोहली, राहुल, बाकी सबका उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, वो हम देखेंगे भी स्टैट्स के थ्रू। टीम कंपोजिशन की बात करें वो स्क्रीन पे है, चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं रोहित शर्मा, जो कि बहुत ही तगड़े बल्लेबाज हैं, लेकिन लिमिटेड ओवर क्रिकेट भूल जाइए, पाटा विकेट भूल जाइए। जब मूवमेंट होता है तो रोहित शर्मा के स्ट्रगल करने के चांसेज अच्छे खासे होते हैं। बीच में एक इंग्लैंड की सीरीज गई थी जिसमें इन्होंने अच्छा खेला था, लेकिन उसमें भी उतना मूवमेंट उस सीरीज में नहीं मिला था। हालांकि इनके पास टैलेंट है, कभी कभार अच्छा कर जाएंगे, लेकिन ज्यादा चांसेज है कि most of the time South Africa में ये फ्लॉप रहेंगे। साउथ अफ्रीका में थोड़ा इनका रिकॉर्ड देखिएगा, पांच मुकाबलों में 128 रन, 12.8 का एवरेज है, मतलब एक बॉलर की तरह ये खेले हैं, तो उस हिसाब से उतने अच्छे पिक नहीं रहेंगे जिस हिसाब से उधर के गेंदबाज गेंदबाजी कर रहे हैं, खासकर रबाडा और एन बर्गर, तो बहुत अच्छे पिक होंगे नहीं रोहित शर्मा, अनटिल अनलेस की ग्लास ग्रास एकदम से ना हटा दिया जाए, तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। यशस्वी जायसवाल अटैकिंग बैटिंग करते हैं, लेकिन साउथ अफ्रीका में वही सफल होगा जो थोड़ा अपने आप पे कंट्रोल रख सके। अभी तक कुछ खास नहीं किया, आपको देखना पड़ेगा लॉन्ग टर्म में साउथ अफ्रीका के लिए, साउथ अफ्रीका के उसमें कैसा खेलते हैं। हालांकि ये मूवमेंट ठीक ठाक खेलते हैं, स्विंग समझते हैं, मैंने देखा है, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कंट्रोल नहीं है, और वही इनके आउट होने का कारण बनता है। आराम से छोड़ सकते हैं। शुभमन गिल केवल और केवल बैटिंग विकेट के player, most of the time flop होने के चांसेज रहते हैं, और अभी तक केवल और केवल पाटा विकेट पे चले, नहीं तो बाकी सब पे ये सुपर फ्लॉप रहे हैं। बहुत आराम से छोड़ सकते हैं, कभी कभार अच्छा स्कोर करेंगे। फिर आते हैं विराट कोहली, ये भाई महानतम बल्लेबाज हैं, सब जगह चलते हैं और पिछले मैच में भी काफी अच्छा स्कोर किया था, 76-38 का। टेक्निकल बल्लेबाज मस्ट हैव पिक रहेंगे। हाँ, कैप्टन वाइस कैप्टन करना फिर भी मुश्किल रहेगा, लेकिन आप वीसी ऑप्शन में एटलीस्ट रख सकते हैं। टू एट वेन्यू सब अच्छा दिखाई देगा। साउथ अफ्रीका में देखिए बावन का एवरेज है। फिर आते हैं लोकेश राहुल, थोड़ा सा शुरुआत इनकी साउथ अफ्रीका में अच्छी नहीं हुई थी, लेकिन लास्ट दो मैचों में सेंचुरी बना चुके हैं साउथ अफ्रीका में, वो भी पिछला वाला जो ग्राउंड था सेंचुरियन वाला, उसी पे। अच्छे बल्लेबाज हैं, टेक्निकल बल्लेबाज हैं, मूवमेंट अच्छा खेलते हैं, कीपिंग बैकअप होगा, मस्ट हैव पिक, चाहे तो वीसी ऑप्शन में राहुल को रख सकते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। फिर आते हैं श्रेयस अय्यर, पता नहीं क्यों साउथ अफ्रीका में रखा गया इनको, क्योंकि शॉर्ट पिच जो बॉलिंग है ना वो इनकी कमजोरी है। और आप देख लीजिए इनका गेम, आप देखेंगे सब लोग स्विंग को काटने के लिए कई लोग आगे आते हैं, ये स्विंग को काटने नहीं जाते, ये जाते हैं शॉर्ट पिच बॉलों को काटने के लिए, ये पीछे आके खड़े हो जाते हैं और थोड़ा सा बल्ला यहाँ रखते हैं कि भाई शॉर्ट आएगी मुझे, और उसी में कल जो है शॉर्ट समझ के बॉल आ गई नीचे और दोनों बार आउट हो गए। तो वही उनका मतलब दिक्कत है, क्योंकि ये जान रहे हैं इनकी कमजोरी है और बस उधर अपोनेंट उसका इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि यहाँ पे लिमिट होती नहीं है बाउंसर्स की, तो इसलिए साउथ अफ्रीका में मोस्ट ऑफ द टाइम इनके फ्लॉप होने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। मूवमेंट हट भी गया तो बाउंस को कहां से हटाएंगे, तो बहुत अच्छे पिक नहीं रहते साउथ अफ्रीका में। फिर आते हैं रविंद्र जडेजा, ड्यूअल रोल रहता है, बैटिंग से भी आपको कभी भी 25-30 रन बना सकते हैं, दोनों इनिंग ले लें तो 40-50 रन बैटिंग से एक आध विकेट मिल ही जाएगा, फील्डिंग से भी कुछ पॉइंट दे देंगे, तो टीम में जरूर रखिए। हाँ, सीवीसी जैसे बनाते हैं इंडियन कंडीशंस में ना, वैसा कुछ नहीं बनाइएगा, बहुत अच्छे पिक कैप्टनसी के नहीं रहेंगे, आराम से टीम में लीजिए लेकिन कैप्टन मत बनाइएगा। फिर आते हैं शार्दुल ठाकुर, थोड़ा हिट और मिस टाइप वाले गेंदबाज, कभी कभी एनर्जेटिक रहते हैं ना तो जम के विकेट मिल जाता है इनको, लेकिन कंसिस्टेंसी बिल्कुल नहीं रहता, पिटाई हो जाती है, बैटिंग में भी बहुत ज्यादा भरोसेमंद नहीं है। और पिछले मैच में तो वेवर्ड लाइन लेंथ था, आराम से छोड़ सकते हैं, थोड़ा बहुत मतलब कभी कभार रन भी बना देते हैं, कुछ विकेट भी मिल जाता है एक दो, तो डिस मतलब जो लोग रिस्क लेना चाहें वो ट्राई कर सकते हैं, अच्छे पिक उतने नहीं होंगे। फिर आते हैं जसप्रीत बुमराह, बहुत ही शानदार गेंदबाज और वर्ल्ड के वन ऑफ द टॉप गेंदबाजों में से सीम मूवमेंट हासिल करते हैं, स्विंग हासिल करते हैं, लाइन लेंथ बढ़िया रहता है, मस्ट हैव पिक रहेंगे, विकेट टेकर हैं, जरूर कवर कीजिएगा। पिछले मैच में भी काफी बेहतरीन गेंदबाजी किया था, head to head, venue, South African condition, performance सब अच्छा दिखाई देगा। फिर आते हैं मोहम्मद सिराज, अच्छे गेंदबाज है, हालांकि साउथ अफ्रीका में बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन प्लेयर अच्छे हैं और ये आपके लिए ऐसे कंडीशन में ठीक ठाक ऑप्शन होते हैं, क्योंकि जब जब मूवमेंट होता है सिराज अच्छे मतलब अच्छा विकेट लेके जाते हैं। आप अभी देखिए ओडीआई जो मैचेज हुए हैं, चाहे वर्ल्ड कप हो चाहे एशिया कप हो, मूवमेंट रहा है तो सिराज ने विकेट लिया है। जब पिच से मदद नहीं मिलती तो फिर थोड़ा एवरेज गेंदबाज हो जाते हैं, तो यहाँ पे अच्छे पिक रहेंगे सिराज, आप आराम से ट्राई कर सकते हैं। नीचे आते हैं मुकेश कुमार, इनका भी बॉलिंग लाइन बॉलिंग अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा समी से मिलता जुलता है, मतलब सीम मूवमेंट के हिसाब से, लाइन लेंथ के हिसाब से, हालांकि पेस उतना जनरेट नहीं करते और सबसे बड़ी बात अभी तक टेस्ट मैच में जो एकमात्र मैच खेला था उसमें उतना इंप्रेस नहीं कर पाए, खेलने के चांसेज हैं लेकिन उतने ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, कभी कभार हो सकता है अच्छा खासा विकेट ले लें, लेकिन अभी इनको लॉन्ग टर्म में देखना होगा। फर्स्ट क्लास में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, एक आध जीएल में रिस्क ले लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे मूवमेंट होने के चांसेज हैं, तो उसका ये फायदा उठा सकते हैं। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा, प्रसिद्ध कृष्णा खेलेंगे भी तो छोड़ दीजिएगा भाई, बाउंस हासिल करने के लगातार शॉर्ट बॉलें डाले जा रहे हैं और जम के पिटाई होती है, कभी कभार हो सकता है गलती से ज्यादा विकेट मिल जाए। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई खेलता हुआ दिखाई नहीं देगा। अब बढ़ते हैं साउथ अफ्रीका टीम के preview की। तो साउथ अफ्रीका की टीम का परफॉर्मेंस लाजवाब रहा था पिछले मैच में, डीन एल्गर ने अकेले खूंटागाड़ बल्लेबाजी किया था, हालांकि फिर भी बैटिंग में इनको इंप्रूवमेंट चाहिए। भारत ने इतनी खराब गेंदबाजी की फिर भी एक ही दो बल्लेबाज चले, तो ये इनके लिए माइनस पॉइंट रहा है। एक और बड़ा झटका लगा है, टेम्बा बाउमा जो इनके कैप्टन थे वो रूल्ड आउट हो चुके हैं और जी कोएट्सी जो अपने गेंदबाजी से थोड़ा परेशान कर सकते थे भारतीय टीम को, तो वो भी रूल्ड आउट हो चुके हैं, लेकिन कोएट्सी फ्री भी देते हैं। मुझे लगता है कोएट्सी के जाने से घाटा हुआ है, जो फ्री भी देते थे अब वो नहीं मिलेगा क्योंकि उनके जगह एंगिडी अब फिट हो चुके हैं, वो आएंगे और एंगिडी अच्छी गेंदबाजी करते हैं काफी, मतलब जब मूवमेंट वूवमेंट मिलता है, सीम मूवमेंट मिलता है तो अच्छी गेंदबाजी करते हैं, तो मुझे लगता है इससे भारत को घाटा है, लेकिन जो बाउमा रूल्ड आउट हुए उससे फायदा जरूर है। बात करते हैं प्रोबेबल इलेवन की एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में, ये आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये होना चाहिए भारतीय टीम का probable, sorry South African team का प्रोबेबल इलेवन। जुबैर हमजा आपको खेलते हुए दिखाई देंगे बाउमा के जगह, उसके अलावा एंगिडी को आना चाहिए। जरूरत पड़ी टीम को लगता है कि स्पिन हो सकता है फोर्थ इनिंग में तो मैं महाराज को ला सकते हैं, लेकिन चांसेस कम दिखाई दे रहे हैं जिस हिसाब से ऑल आउट पेस अटैक गया है और जिस हिसाब से पिच के फोटो मैंने शेयर किया, अगर आपने देखा होगा ग्रास दिखाई दे रहा है, उस हिसाब से मुझे नहीं लगता कुछ खास ये चेंज करने वाले हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट में, मतलब स्पिन स्पिनर को लाने वाले हैं उसके चांसेस कम है। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं डीन एल्गर, जो कि बहुत ही क्लासी बल्लेबाज है और साउथ अफ्रीका में इनका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहता है, मूवमेंट काफी अच्छा खेलते हैं, मस्ट हैव पिक रहेंगे, जरूर कवर कीजिए। हेड टू हेड देखिए 43.3 का, वेन्यू पे 46 का एवरेज, साउथ अफ्रीका में 49 का एवरेज, ऐसे कंडीशन में बढ़िया खेलते हैं, जरूर कवर कीजिए, वीसी ऑप्शन में रख सकते हैं। फिर आते हैं एडन मार्करम, हालांकि जब ज्यादा मूवमेंट होता है तो स्ट्रगल करते हैं और शुरुआती ओवर्स में यहां मूवमेंट है तो थोड़ा सा एवरेज पिक ही रहेंगे। साउथ अफ्रीकन कंडीशन में रिकॉर्ड देखेंगे तो ठीक ठाक है, तिरालीस का एवरेज है, लेकिन वो थोड़ा सा बीच में वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट खेलें, उसके अगेंस्ट खेलें तो उसके कारण है। तो ओवरऑल आपको ये एक बात ध्यान देना होगा, क्या ध्यान देना होगा, अगर आता है कि नहीं ग्रास इन्होंने सेव ऑफ कर दिया, थोड़ा कम ग्रास है तो, और आता है कि नहीं बल्लेबाज थोड़ा एडवांटेज में रहेंगे तो मार्करम आपके लिए बेहतरीन पिक हो जाएंगे। क्यों? जब देखिए ये ज्यादा मूवमेंट होता है तो स्ट्रगल करते हैं, एवरेज मूवमेंट होता है ना तो ये अच्छा खेल लेते हैं, इनका गेम मैंने जो जहां तक देखा है तो थोड़ा सा आता है कि बहुत ज्यादा मूवमेंट नहीं है तो मार्करम अच्छे पिक। अगर आता है नहीं भाई पिछले मैच की तरह ही मूवमेंट रहेगा ठीक ठाक तो बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे मार्करम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टोनी डी जॉर्जी, अभी लॉन्ग टर्म में देखना पड़ेगा टेस्ट मैचेज में कैसा कैसा खेलते हैं। वनडे मैचेस तो काफी अच्छा खेला, लेकिन टेस्ट मैचेज में आपको देखना पड़ेगा कैसा खेलना है, तो अभी के लिए बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे। डोमेस्टिक रिकॉर्ड जरूर अच्छा है, लेकिन अभी के लिए जीएल में ही ट्राई करिएगा। फिर आते हैं जुबैर हमजा, अभी टेस्ट मैचेज में कुछ खास प्रूव नहीं कर पाए अपने आप को, छह मैचेज जो खेले हैं उसमें 17.6 का ही एवरेज है, तो लॉन्ग टर्म में थोड़ा सा परफॉर्मेंस देखना होगा। डोमेस्टिक क्रिकेट में रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा चल रहा है, अभी इंडिया के ए, ए के अगेंस्ट बहुत अच्छा इन्होंने स्कोर किया, लेकिन उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। फिर आते हैं कीगन पीटरसन, ये लगातार फ्लॉप चल रहे हैं। इंडिया सीरीज जो लास्ट वाला हुआ था अगर आपको याद होगा तो उसमें टीम के one of the top run scorer रहे थे, लेकिन उसके बाद से सुपर फ्लॉप चल रहे हैं। आप देखिए हेड टू हेड अभी भी इंडिया के अगेंस्ट अच्छा है, चालीस का है, लेकिन करंट फॉर्म बहुत ही खराब है और बेसिकली इंटरनेशनल क्रिकेट में उसके बाद सुपर फ्लॉप रहे हैं। तो मैं आपको ये बोलूंगा थोड़ा कॉन्फिडेंस हासिल करने दीजिए, उतने अच्छे पिक नहीं होंगे। फिर आते हैं डेविड बेडिंघम, इनका भी साउथ अफ्रीकन कंडीशन में रिकॉर्ड अच्छा है, खासकर डोमेस्टिक सर्किट में फर्स्ट क्लास मैचेज में लगभग पचास का एवरेज है और पिछले मैच में काफी कॉन्फिडेंस में बल्लेबाजी किया था, वो अलग बात है इनका भी कैच ड्रॉप हुआ था, लेकिन ये आपके लिए एक, एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। फॉर्म अच्छा चल रहा है, पिछले मैच में भी काफी लय में दिखाई दे रहे थे, तो कॉन्फिडेंस होगा और टैलेंटेड बल्लेबाज माने जाते हैं, तो बेडिंघम एक ट्रम्प कार्ड पिक आपके लिए हो सकते हैं। फिर आते हैं काइले वेरियन, ठीक ठाक बल्लेबाज हैं, बहुत ज्यादा उम्मीद मत कीजिएगा, कंसिस्टेंट टेस्ट फॉर्मेट में उतने नहीं रहते, लेकिन ये आपको देके जाते हैं फील्डिंग से पॉइंट। अब क्यों? साउथ अफ्रीकन कंडीशंस में कीपर का इंपॉर्टेंस ज्यादा हो जाता है। पिछले मैच में लगभग 50 पॉइंट ये कीपिंग से दिए थे, तो अगर दोनों इनिंग मिला के अगर ये 40-50 रन भी बना देते हैं ना तो लगभग 100 पॉइंट इनके मिल सकते हैं आपको, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो ये भले ही बैटिंग से थोड़ा फ्लॉप रहते हैं टेस्ट मैचेज में, लेकिन ये आपके लिए बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे। और सबसे बड़ी बात नहीं, इन्होंने टेस्ट मैचेज अभी कम खेले हैं, इनके पास टैलेंट है। डोमेस्टिक क्रिकेट में आप थोड़ा इनका एवरेज देखिएगा, पचास का एवरेज है, मतलब बंदे में टैलेंट है। तो ये आपके लिए अगेन एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक होगा। पिछले मैच में भी हमने कवर किया था, सब लोग सोच रहे थे क्यों किया था, तो वो बात है कीपिंग वाला बैकअप। तो इस सरफेस पे अगेन ये आपके लिए एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे। फिर आते हैं मार्को यानसिन, हालांकि पिछले मैच में उस लय में गेंदबाजी नहीं कर पाए थे, लेकिन सेकंड इनिंग में फिर भी दिखाई दिए मूवमेंट के लिए और अपने बाउंसर्स के लिए जाने जाते हैं, अच्छे गेंदबाज हैं और बैटिंग से बैकअप भी देके जाएंगे। मतलब इस सरफेस पे कैप्टेंसी के सबसे बेहतरीन ऑप्शंस में से एक रहेंगे। हेड टू हेड बहुत ही तगड़ा है, 36 का एवरेज, 8 इनिंग में 23 विकेट, वेन्यू पे भी रिकॉर्ड अच्छा है, साउथ अफ्रीकन कंडीशन में भी रिकॉर्ड अच्छा है और टेलर मेड है साउथ अफ्रीकन कंडीशन इनके लिए, ये भी आपके लिए मस्ट हैव पिक रहेंगे। फिर आते हैं कैगिसो रबाडा, जो कि बहुत ही बेहतरीन गेंदबाज हैं इस फॉर्मेट के, सीम मूवमेंट हासिल करते हैं और सबसे बड़ी बात शॉर्ट बॉलों का भी अच्छा खासा प्रयोग करते हैं, विकेट टेकर हैं इस फॉर्मेट के, मस्ट हैव पिक रहेंगे। पेस ऑन बाउंस से भी परेशान करते हैं। हेड टू हेड देखिए 23 इनिंग में इक्यावन विकेट, वेन्यू पे 14 मुकाबलों में 42 विकेट, साउथ अफ्रीका में 180 विकेट, कितने मैचों में? 32 मैचों में। बहुत ही शानदार गेंदबाज, मस्ट हैव पिक, कैप्टनसी के भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे। फिर आते हैं लुंगी एंगिडी, एक और विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज, साउथ अफ्रीकन कंडीशन में मूवमेंट हासिल कर लेते हैं, सीम मूवमेंट, और उसका अच्छा खासा इंपॉर्टेंस रहता है। बढ़िया गेंदबाज है, इनको भी आपको कवर करना चाहिए। 8 मुकाबले खेले हैं साउथ अफ्रीका में, 36 विकेट ले चुके हैं, मतलब लगभग हर मैच में आ, 5 विकेट एक तरीके से बोल सकते हैं, हालांकि 5 नहीं है, 4 और 5 के बीच में है, लेकिन आप बोल सकते हैं कि हर मुकाबले में 5 विकेट साउथ अफ्रीकन कंडीशन में लेके जाते हैं। अच्छे पिक रहेंगे लुंगी एंगिडी भी। हाँ, काफी दिनों से इन्होंने फर्स्ट क्लास मैचेज और ये टेस्ट मैचेज नहीं खेला है, तो उसका हो सकता है इफेक्ट दिखाई दे, लेकिन फिर भी आप ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं एन बर्गर, बेहतरीन गेंदबाजी किया था पिछले मैच में और रबाडा के बाद सबसे ज्यादा इंप्रेसिव अगर कोई था इस आ, मतलब इस टीम से बॉलिंग में, तो वो थे एन बर्गर, जिन्होंने 150 के आसपास पेस भी जनरेट किया, मूवमेंट हासिल किया दोनों साइड और उससे परेशान किया था भारतीय बल्लेबाजों को। पिछले मैच में भी हमारे टीम में थे, भले ही डेब्यू था, वही होता है कंडीशंस के हिसाब से आपको प्लेयर को सेलेक्ट करना पड़ता है। ये फिर से मस्ट हैव पिक रहेंगे, जरूर कवर कीजिएगा। नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों मैचअप्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले राहुल की बात करें तो ये परेशान किसके किसके अगेंस्ट होते हैं? यानसिन के अगेंस्ट, एंगेडी के अगेंस्ट और बर्गर के अगेंस्ट। और बर्गर ने पिछले मैच में दोनों मैचों में दोनों इनिंग में इनको आउट किया था। देखिए मैचअप का इंपॉर्टेंट कैप्टन के लिए आपको ये बस समझ लेना है कौन इस धरती पे ज्यादा अच्छा खेलता है, ठीक है। फिर आते हैं रोहित शर्मा, रबाडा इनको भयंकर परेशान करते हैं, बहुत ही खराब रिकॉर्ड है। फिर आते हैं विराट कोहली, मार्को यानसिन ने इनको 3 बार आउट किया हुआ है। उसके अलावा एंगिडी के अगेंस्ट भी रिकॉर्ड खराब है, खासकर इस फॉर्मेट में, तो एंगिडी अगर आते हैं तो संभल के रहना पड़ेगा। शुभमन गिल इनको इस यहाँ पे कोई आउट कर सकता है, ठीक है। फिर आते हैं रविंद्र जडेजा, रबाडा ने इनको 2 बार आउट किया हुआ है। आगे चलते हैं, काइले वेरियन ने ज्यादा कोई ध्यान देने वाला मैचअप है नहीं। डीन एल्गर, जडेजा ने 3 बार आउट किया, लेकिन बेसिकली वो कहाँ पे आउट किया हुआ है, इंडिया में। अश्विन के अगेंस्ट भी स्ट्रगल किए हैं, लेकिन इंडिया में। जसप्रीत बुमराह इनको परेशान करते हैं थोड़ा। मार्करम की बात करें, अश्विन, शार्दुल और बुमराह ये तीनों ही परेशान करते हैं, बुमराह को संभल के खेलना पड़ेगा। कीगन पीटरसन शार्दुल के अगेंस्ट 2 बार आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप सब पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में राहुल मस्ट पिक होंगे, काइले वेरियन एक ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे। पिछले मैच में मैंने बैक किया था, फिर से करूंगा, क्यों? मैं उम्मीद कर रहा हूँ कीपिंग से पचास पॉइंट तो दे ही जाएंगे, बल्ले से भी ये रन बना सकते हैं, टैलेंट है इनमें। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, रोहित शर्मा जनरली साउथ अफ्रीका में अच्छे पिक नहीं होते हैं, तभी कवर कीजिएगा जब आता है कि नहीं बल्लेबाजों के लिए ज़्यादा अच्छा है। विराट कोहली, एल्गर दोनों मस्ट पिक रहेंगे। मार्करम अगर आता है कि बहुत मूवमेंट नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत ही है, तो इनको ले सकते हैं, क्योंकि उस केस में चलते हैं।
अय्यर और गिल के चलने के चांसेस थोड़ा सा ऐसे पिचेज पे कम है, यशस्वी ज़्यादा कंट्रोल नहीं है तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। बेडिंघम ये आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं। ऑलराउंडर्स में जडेजा, मार्को यानसिन दोनों मस्ट हैव पिक होंगे। ठाकुर एक आध जीएल में रिस्क ले लीजिएगा, कभी कभार अनएक्सपेक्टेड रूप से अच्छा कर जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन में Bumrah, Rabada must have pick होंगे, सिराज भी ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, इनको भी मैंने कवर किया। एंगिडी अगर खेले तो मस्ट हैव पिक, बर्गर भी मस्ट हैव पिक रहेंगे। तो ये कुछ अच्छे पिक्स रहेंगे इस मैच में। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, यानसिन को मैंने कैप्टन किया, रबाडा को वीसी, आप राहुल को भी वीसी कर सकते हैं, कोहली भी ठीक ठाक ऑप्शन है, इवन जडेजा भी रहेंगे। बस वही है कि जडेजा शायद उतना इंपैक्ट वाला परफॉर्मेंस नहीं देंगे। फिलहाल के लिए मेरी टीम ये है, आप इसमें अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो समाप्त होता है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा खासा हेल्प करेगा विनिंग में। जिन्होंने भी वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दे, और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ऐसा ढेर सारे अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दें। नीचे पिन कमेंट में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उससे भी जरूर जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।